हमारे संगकी राष्ट्री कारेकारणी के मानने नियस अदस से परिष्ट प्रचारक शिरी राममादो जी आज की इस पुस्तक के लेखक मूलता है तो उनका एक थीसिस था जो उन्होंने अपने पिएजडी का किया था और बाद में सब लोगों की मान पर उसको पुस्तक के रूप में उन्होंने बहुत अच्छे सुरूची पुर्ण डंग से ये लिखा है उसके जो लेखक है शरीमान रतन शाहदा जी अपने इस पुस्तक को हम सब के सामने लाने के अंदर जिनकी एक बड़ी भूमी का रही ऐसे गरूड प्रकाशन के अपने प्रकाशक सिरी संक्रान सानु जी आज के इस कारकम में उपस्तित प्रबुद भाईयो भैनो और प्रबुद बर अना प्रतन जी ने जब पुस्तक भेजी तो मैंने इनको कहा मैंने कहा कि मैं अवश्य आऊंगा पुस्तक के भी मोचन पे लेकिन मैंने इनको कहा 기 दिली नहीं आओंगा मुंबई आओंगा ह cioè तो कहने लगे क्यों मैंने कहा दिली में मीडिया वाले जो है हो मेरी किस बात को कहां गुमा देंगे मुझे मालूम नहीं है तो लेकिन उनकी इच्छा थी कि यहीं आया जाए और इसलिए लेखा की इच्छा का सम्मान करना जो है उनके प्रती कृटगयता अग्यक्त करने के समानी है इतना बड़ा काम उन्होंने किया है संग की दृष्टी से भी और इसलिए आज की इस पुस्तक में आना उनके प्रती कृटगयता भी है मेरा दाई तो भी ऐसा मान कर मैं आज इस कारकर मैं आया एक तीन चार बाते हैं इस समय पर मैं कहूंगा पुस्तक की जो बैक्ग्राउंड है जो प्रस्ताव है ये भी संग के क्या है ये हमको समझ में आना चाहिए पुस्तक का महतु क्या है ये दूसरी बात बताऊंगा और ये जो कंफिलिक्ट शब्द परयोग किया संग किसी भी चीज को कंफिलिक्ट मानता नहीं है हम किसी को भी कंफ्लिक्ट मानते नहीं है विश्यों की और देखने की हमारी जो दृष्टी है और जिसके आधार पर अंकाम करते हैं ऐसी एक तीन बातों की चर्चा मैं आपके साथ आज ये सबसर पर करूँगा संग को लेकर धारणाय अलग-लग रहती है लेकिन संग में बहुत लोगों की धारणाय रहती है कि संग में कुछ दौचार लोग सोचते हैं बाकी सब लोग उसका पालन करते हैं ऐसा नहीं है संग का एक सामुईक चिंतन चलता है और वो सामुईक चिंतन की हमारी एक continuity भी है उसकी एक प्रक्रिया भी है देश में हजारों कारे करता सारे देश में ब्रह्मन करते हैं जिलास तर पर, प्रांत स्तर पर, अखिलवारतिय स्तर पर सोच्विकों से भी मिलते हैं, कारे करताओं से भी मिलते हैं समाज के लोगों से भी मिलते हैं विबिन विश्यों के ओपर वो सबके फीड़वेक भी लेते हैं संग के मिलने के एक विशेष्टा होती है कि हम केवल संबोधन नहीं करते हैं संबाद करते हैं और संबाद करते हैं ऐसे लोगों के पास भी जाते हैं जिन से हम घंटों सुंगते ही हैं और ये सारा करते करते हम सब लोगों के भी कुछ निशकर्ष निकलने प्रारम भोते हैं वर्ष में दो बार अखिल बारतिये परतिनी सबा और अखिल बारतिये कारे कारे मंदल में एक बार अभी आज कल 13.400 कारे करता उसमें एक संग की कलपना है सारे देश के अंदर हमारे एक बहुत विवस्थित निर्वाचन की प्रक्रिया है पचास स्वेंसेकों के ओपर एक प्रतिनिदी और पचास प्रतिनिदियों के ओपर एक प्रांत का प्रतिनिदी और उसके बाद उसके ओपर अखिल वारतिय प्रतिनिदी ऐसे सारे देश के एक बारा चोदा सो कारेकरता प्रतिसमा में गठे होते हैं और एक साड़े तीन सो चार सो कारेकरी मंदल में भी आते हैं और जो भी महतों के विशे होते हैं उसके ओपर संग की जो दिशा तैय होती है वो सामुईक चिंतन से होती है ये प्रस्ताव जो आते हैं प्रांतों से प्रस्ताव प्राप्त होते हैं इन विश्यों पे संग को अपनी दिशा देनी चाहिए वो दिशा संग के सुन्सेगों के लिए भी और समाज के लिए भी है वो प्रस्ताव हमारे पास आते हैं उसके ओपर प्रस्ताव समीती में चर्चा होती है फिर हम उसको सब के सामने रखते हैं कारेकरणी उसमें से तैय करती है कि इन प्रस्तावों को लेखर आना चाहिए फिर उसके ओपर डिसकेशन होता है चार-पांच बार डिसकेशन होता है इतना डिसकेशन होता है कि आप अग पारित होता है तो एक सुख की सांस लेता है ऐसी हमारी सब की वहां प्रस्ताव पारित करने वालों के स्थेधी होती है और एक प्रस्ताव के ओपर प्रतनी सवा में एक 300-400 लोगों का इंपूट आता उसके अंदर कम से करें यह 25% से जैदा लोग उसके अंदर छोटी-छोटी कि बात क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए कभी-कभी तो प्रस्ताव रद्द हो जाता है कि यह होना ही नहीं चाहिए यह ठीक ही नहीं है और कभी टाइटल भी बदल जाता है कभी पूरा कंटेंट भी बदल जाता है लेकिन वो जो तैह होता है वो संग की दिशा होत एक बार जो resolution बनता है that becomes the direction of RSS उसके आधार के ओपर सब लोग आचरण और वहवार में काम करते हैं वर्षों काम करते हैं और ये चिंतन की प्रक्रिया सत्थ चलती चलियाती है पीडी दर पीडी ये चार-पाँज पीडियों की जो continuity है उसका कारण जया है कि हमारे यहां एक सामुईक चिंतन की प्रक्रिया है और केवल इतना नहीं होता प्रस्तावों के ओबाग फिर नीचे तक उसके ओपर चर्जा की जाती है फिर केवल इतना ही नहीं रहता बहुत सारे लोग देशवर में जब भ्रह्मन करते हैं तो लोग प्रशन पूछते हैं कि यह जो हमने कहा इसके पीछे का भाव क्या है यह क्यों कहा है यह क्यों नहीं इसके पीछे के तो अपना review पे चलता रहता है और सबकी clarity भी होती रहती है और इसलिए जो संग को समझना है तो संग के समझने के लिए मैं बहुत पर कहता हूँ संग को संग की निगा से समझना संग को समझने को लेकर बहुत प्रशन खड़ होते हैं मैं संग का संपर्क प्रमुक था फिर बाद में प्रचार प्रमुक था तो लगबग पिछले दस वर्ष मुझे समाज के प्रबुद लोगों से और समाज में एकडेमिक और इंटेलेक्ट्वल वर्ड के लोगों से इंटरेक्ट करना पड़ा है। में वो हमसे कहते हैं कि आप कुछ करते क्यों नहीं? मैं उनसे वहता हूँ कि क्या करना है? उनने कहा आपकी perception और reality इसमें 180 degree का difference है. ये जो perception और reality का 180 degree का difference है, इसके लिए आप कुछ क्यों नहीं करते हैं? तो मैंने उनको कहा, मैंने कहा हम तो 70-80-90 साल से करी रहे हैं, हमें समझ नहीं आता कि और हम क्या करें? हम जो कर सकते हैं, वो तो हम सब कर दे हैं, लोग कहते हमारे दर्वाजे बन थे, अब तो दर्वाजे खट-खटा रहे थे, आप दर्वाजे खोली नहीं रहे थे, हम मीडिया के बास जाते थे, हमारी निउस नहीं छपती थी, हम आप से मिलने जाते थे, तो रतन जी ने बत आए रहे और संग को समझने के लिए संग को संग के परस्पेक्टिव से समझना पड़ेगा और वास्तों में संग के साथ एक और भी हुआ जैसे जैसे संग की एकांटीनुटीा जो मैने आपको बताया, वैसे ही हमारे विरुदने ecosystem की भी continuity है वो जो ecosystem की continuity है वो भी कभी भंग नहीं हो हाँ ये ठीक है कि उनकी जमीन पर ताकत कम थी जहां उनकी ताकत थी वहां उसका प्रभावरा दिरे दिरे करके जमीन पर हम कहां काम करते हैं हमें कहीं विरोध नहीं मिलता सारे देश के अंदर रामादोजी ने जैसा बता है कि एक बिग organization है अभी अपनी ताकत इतनी है हम चाहें तो एक 5-5,5,5 लाग गावों तक एक 15-20 दिन में पहुंच जाते है देश की 50% population तक reach करना ये अपनी एक सहज range में आज हो गया है जमीन के उपर हम जाते हैं तो हमको संग को लेकर कुछ प्रशन नहीं आते हैं सब जो हम सुनते हैं सारे उसमें से लेकिन academic और intellectual word में जाते हैं तो ये सब बाते आती हैं और अभी व्यक्तिकत बात्चीत में वो भी कम हो गई हैं अभी media में अब मैं उसके लिए कोई ऐसा नहीं कहूँगा लेकिन अभी एक media में एक committed है जितने हम committed है उतने वो भी committed है कि जो हमारी perception बनाने में कोई कसर वो नहीं छोड़ते और उसके कारण भी है में वो सब अपरमाणी के ऐसा नहीं कहूँगा उन तक शैद हमारी पहुँच कमोयोगी हम यही मानते हैं कि जो लोग हमारे बारे में ठीक नहीं लिख पारे उसका कारण वो नहीं है इसका कारण यह है कि शैद हम उन तक आज तक पहुँच नहीं सके Italian fascism Hindu Taliban Hindu supremacist ऐसे ऐसे शबदों का प्रियोग कभी-कभी हम लोग सुनते हैं जिन शबदों के बारे में वास्तों में कुझे मैंने कहा है कि ecosystem की continuity है संग के उपर मैंने एक बार देख रहा था कि पहली research book कों सी आई ऐसे हमने थोड़ा तलाशना शुरू किया तो मेरे को ध्यान में आया 1950 मे militant Hinduism और American Institute of Pacific Relations Far Eastern Survey करके उन्होंने ये किताब छापी ये मुझे पहली संग के उपर एक research book ये मिले अभी संग कितना बड़ा था 1950 के अंदर संग की तो प्रदीबंद के बार ताकत भी नहीं थी अभी तो हम अपने को समाली रहते हमारे पर research शुरू हो गए और उन्होंने 1951 में फिर पुस्तक लिखी उसका प्रकाशन हुआ फिर दुबरा से वो पुस्तक के रूप में है वो तो research था और वो पुस्तक था militant Hinduism in Indian Politics a study of RSS अभी जंसंग भी शुरू नहीं हुआ था अभी राजनीती तक तक तो हमारा कोई संबंध नहीं जाओ और सरदार पटेल उससे में संगगों कह रहे थे कि आप Congress के साथ मिलकर देश के निर्माण में काम करिये उस कालखंड में हमारे बारे में एक research के आधार के ओपर एक पुस्तक चपी militant Hinduism in Indian Politics और Christopher, Jefferlet जैसे लोगों की तो अपार क्रिपा हमारे फिर रही और ये जो सब लेखन है ये सब टर्म जो आज हम कौईन किये वे शब्द सुनते हैं Italian fascism ये जो आज हम सुनते हैं कि वो racial purity concept of Hitler जिसको संगफा ये सब उसकी terminologies है ये वहाँ से शुरूई continuity हमारी भी थी हमारी जमीन पर थी उनकी continuity academic और intellectual word में थी जिसके कारण से ये स्थिती बनी है मुझे लगता है इस पुस्तक का सरवादिक महत्व ये है कि जो लोग संग को प्रमानिक होकर संग की निगासे समझना चाते हैं उनके लिए रदन जी ने academic base के उपर उन्होंने उसका एक research किया with references किया और उसको एक पुस्तक के रूप में सब के सामने लाकर एक अच्छा और दस्तावेज के रूप में प्रस्तुत किया है जो संग को संग की निगासे समझना चाते हैं संग में officially कहना आधार के ओपर ये पुस्तक है और केवल resolutions नहीं है resolutions के साथ हमने उसके बाद जो किया उसको भी उन्होंने उसमें अंदर समेटनी कोशिश की है और विशेशकर तीन विश्यों पर मुझे लगता है कि एक बहुत अच्छा पुस्तक जो है ये ऐसे सब लोग जो वास्तों में objective संग को study करना चाहते हैं उनके लिए पुस्तक है इसलिए मैंने का कारण जी है कि उन्होंने एक ऐसी पुस्तक सब के सामने लागे दी जिसको हम कह सकते हैं कि हाँ आप इसको पढ़िये और पढ़कर इसके अधार पर संग के वारे में आप अपना एक विचार बनाईये विविन विश्यों पर संग की सोच क्या है ये समझे दूसरी बात जो मैंने कहा संग की संकल्पना रामादोजी ने करते वे कहा कि अपना काम जब शुरू हुआ तो हमने पहले दिन से माना सरवे शाम अविरोदे हमारा कोई विरोदी नहीं हमारा कोई विरोद कर सकता है लेकिन हमारा वो विरोदी नहीं हमने समाज में दो ही तरह के लोगों को माना एक वो जो संग में आ गए एक वो जो संग में आना बाकी है इसके लवा कोई नहीं है हमारा conviction है और इसी conviction के आधार पर हम काम कर रहे हैं इसलिए जितना भी विरोध करता है उसके विरोध के बाद भी हम उसके पास जाना छोड़ते नहीं है और हम उसके परती कभी कटू होते नहीं है क्योंकि हम ये मानते हैं कि ये सारी धरणा इसलिए है कि हम उस तक पहुंच नहीं से जिस दिन हम अपने आत्मियता के आधार के ओपर और हमारी जो विचार है उसके आधार पर उस तक जाएंगे उस दिन वो हमको समझेगा हमारे साथ आकर खड़ा हो जाएगा और ये पिछले 95-95 साल का 96 साल का हमारा आनुभव है कितने ही विरोधी ऐसे हैं जो हमारे साथ आकर खड़े हुए हमसे जैदा हमारे से अधिक और संग के बारे में बोलने वाले ये हो गए ये हमारा आनुभव भी है दूसरा हमारे संग को लेकर हमारी कुछ कन्विक्शन्स है जिसके आधार पर संग की सोच बनी है उसमें पहली बात ऐसी है वन नेशन, वन पीपल, वन संस्कृति मैं कल्चर जानबुच के शब्द नहीं प्रियोक कर रहा कल्चर वो बहुत छोटी है ये जो एक राष्टर, एक जन, एक संस्कृति ये हमारी कन्विक्शन है ये हमारा नारा नहीं है उत्लर दक्षिन, पूरव पश्चिन हर भाषा, मतव, पंथ हर प्रकार के रहन, सैन, खान, पानवला व्यक्ति इस देश के अंदर एक राष्टर, एक जन, एक संस्कृति ये जो सारी हमारी सोच बनती है जो हमने काम किया है उसके मूल में ये है इस देश में रहने वले प्रतेग व्यक्ति की और हमारी हमारा संग का राष्टर को लेकर जो हमारी कल्पना है ये जो वेस्ट में राष्टर की कल्पना शुरू हुई जो सीटी स्टेट से प्रारंबूई एमपायर्स में आई थियोक्रेटिक स्टेट की और बड़ी थियोक्रेटिक स्टेट से वो धीरे धीरे करके आज का मौडरन नेशन स्टेट के अंदर आया और अनेक प्रकार की उसके प्रकार बने हमारा राश्टर वैसा नहीं है हमारी राश्टर की कलपना हमारी हजारो साल की एक सांस्कृतिक राश्टर वा जिसको हम कहते हैं ये उसकी एक कलपना है हमारा राश्टर का जीवन एक अप्रवा है जिसके मूल के अंदर एक दर्शन है सब में हमने एक तत्व को देखा जब सब में एक है तो कोई छोटा बड़ा नहीं कोई भेद नहीं हो सकता सब में एक है तो विवित्ता दिखती है वो विवित्ता नहीं है उस विवित्ता के पीछे के उस एकत्व को देखने की आउशकता है जीवन का लक्षे ये सुख की प्राप्ति है ये सुख जो है ये भोतिक बातों में नहीं है आत्मा का सुख यही सच्चा सुख है और वो प्राप्त करना है तो वो भोग से मिलने वाला नहीं है अंतोतोगत्वा जीवन को एक अध्यात्म के आधार के ओपर जीवन की देखने की दृष्टी यह जो एक हमारा दर्शन था उस दर्शन के आधार के ओपर हमारे मूले बने सही शनुता, सत्य, आतमियता पून, दृष्टी सबके साथ लेकर चलने के पीछे का जो भाव है वो उसके अंदर देया, करुणा और ये मूल्यों के आधार के ओपर हमारी संस्कृती बनी प्राणी मातर का विचार करना, अतिति सत्कार करना ये जो अमारे वहवार में चोटी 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 बाते दिखाई देती हैं ये उसके पीछे का अपने पिचार है सारे देश के अंदर हमने विवित्ता को कभी भेद नहीं माना उसको भेद का कारण नहीं माना हमने कभी एक वन्नेस की कलपना नहीं की हमने सारे देश के अंदर इस संस्कृति के अधार के ओपर ये विवित्ता जो है उस विवित्ता के पीछे के एकत्व को देखा इसलिए भारत कैसा बन गया हमारे यह भाषाए अनेक थी भाव एक है हर भाषा के अंदर एक ही भाव के आपको गीत मिलेंगे, आख्यान मिलेंगे, सब प्रकार के मिलेंगे देश के अंदर कोहीं भी महापुरुष कहीं भी जन्मा उसने विचार पूरे राष्टर का किया, महापुरुष वो पूरे देश का हो गया वो संतनामदेव महाराष्टर से पंजाब में आये तो पंजाब के हो गए शंक्राचारे पुरे देश के बन गए मदवाचारे पुरे देश के हो गए गुरुननक देव जी से लेकर गुरुवेसिंजी की परंपरा तक पुरे देश की हो गई गोतम बुद्ध पूरे देश के हो गए वो एक मत्पंथ के नहीं रहे हमारे यां मत्पंथ हनेक हो सकते हैं लेकिन सब मत्पंथों के अंदर उसके पीछे का जो मूल है वो सब का समान था शी, करुणा वो जो मूल बाते थी वो सब एक रहे ये जो बारत के जीवन की जो विशेष्टा है इसको हमने इस देश के राष्टर जीवन का आधार माना है इसलिए हमको कुछ भेद लगता नहीं है ये जो रामादोजी ने कहा या रतन जी ने कहा कि हमारा व्यक्ति सहच वो उत्तपूर में भी चला जाता है वहाँ जाएंगे वहाँ की भाषा बोलेंगे वहाँ जाएंगे वहाँ के खान पान के हो जाएंगे वहाँ की बेश-बुश्चा हो जाएंगे वहीं के बन जाएंगे इसलिए वहाँ जाने के बाद इतना ही रहता है कि लोगों को पता ही नहीं लगता कि अच्छा ये वहां के रहने वाला है कि और ये जानने की इच्छा भी नहीं होती किसी संग के सोचने का दूसरा ढंग है एक विशे जो है ये जो संगर्श दिखते है ये जो विविद प्रकार के संगर्श दिखते है जिसको मैंने का conflict resolutions जिसकी बात चली है जो संगर्शे दिखते हैं वास्तों में संगर्शे का कारण क्या है चाहे वो पंजाब है चाहे उत्तरपूरव है चाहे कोई है किसी भी प्रकार का प्रश्न है वो हमारा ये मानना है जब हम मूल का विस्मृण करते हैं स्वामी वेकानन जी कहा करते थे सब बातों के समस्याओं का मूल है आत्म विस्मृति हम भूल गए हम को ये जो हमारे पूरवजों ने जो दर्शन दिया था जिसके आधार के ओपर हमने देखने की दृष्टी बनाई थी one nation one people जब इसको भूल कर हम एक छोटी identity के साथ अपने जो भी संगर्श आता है वो संगर्श के पीछे जो है वो वास्तों में जैसे ही आप अपने आपको एक बड़ी identity से छोट कर छोटी identity के साथ जोडते हो वो जाती की होती है वो भाशा की होती है वो मत्पंत की होती है वहीं से जगड़ा खड़ा हो जाता है वहीं से दूसरा महत्वा, लेकिन language is one of the identity religion का बड़ा महत्वा, religion is also one of the important identity मैं जीवन में क्या करता हूँ वो भी मेरी एक identity, मैं डॉक्टर हूँ मैं पत्रकार हूँ, वो भी तो मेरी एक identity बनता है ना जीवन के अंदर मैं एक शेतर के अंदर जन्म लेता हूँ वो तमिलड हो सकता है, वो पंजाब हो सकता है वो करनाटक हो सकता है वो दिल्ली हो सकता है वो भी एक मेरी identity का इसा ये सम मिलकर एक identity बनती है केवल एक identity नहीं हो सकती only language, only region, only religion only profession ये मेरी identity नहीं हो सकती है सम मिलाकर हमारी identity क्या है हमारी identity है one nation, one पीपल, एक राष्ट एक जन, भारत माता की संतान, हम सब सगे भाई, हमारा एक खून का रिष्टा, यह हजारों साल की जो हमारी संस्कृति है, यह हमारी संस्कृतिक पैचार, यह जोडने का सूत्र है, यह विस्मरन होता है, तो भेद खड़ा होता है, उसके बास संगर्ष हो यह जो आपकी दृष्टी जब कमजोर होती है सारोष में से तो संगर्ष जब खड़े होते हैं तो संगर्ष जो दिखते हैं वो संगर्ष नहीं होता पंजाब की परिस्तिदी में कुछ हो गया है 25-30 साल बहुत कठिंग भी थे जब मुकश्मीर में पिछले 60-70 साल से चल रहा है हमारे उत्तरपूरू के अंदर बहुत कुछ चल रहा है ये जो सारे संगर्ष हैं जिन पर हम प्रस्ताव जब करते हैं तो उसके पीछे हमारी सोच के होती है जो आज दिख रहा है वास्तों में ये ही एक कारण नहीं है उसके मूल में जाओ ये भेद बनना कहां से शुरू हुआ था ये भेद किसने पैदा किया कैसे किया वो कौन सी चीजा जहां से भेद बनना प्रारंब हुआ जब कोई समस्या का जन्म होता है तो वो समस्या तुरंत नहीं होती उसी दिन नहीं होती उस समस्या में बहुतों की भूमिका होती है जिनके स्वार्थ होते हैं उनकी भी भूमिका होती है जो उनके लाव उठाना चाते हैं उनकी भी जिनकी इच्छा है देश टुकटे टुकटे हो जाए उसमें उनकी भूमी का है जिनोंने वो भेद पैदा किया था उनकी भी एक भूमी का था बहुत सारे लोग जो उस भूमी का आदा कर रहे होते हैं वो सब अप प्रमानिक होते हैं ऐसे नहीं कुछ victim of false narrative भी हो जाते हैं वो मन से परमानिक होते हैं तो कोई भी विशे आता है तो उस विशे के पीछे के मूल में जाए और वो मूल में जाने के बाद हमारा संग का मानना है कि जैसे ये भेद है उस भेद के कारण से वो जो मैंने कहा आत्मविश्मृती हो गई ये भेद है बन जाता है उसके करण से समस्या का जन्म होता है समस्या को समझीए तो सही समाधान करिए लेकिन समाधान का सूत्र कहां है तो समाधान केवल शासन, प्रशासन, संगठन के आधार पे नहीं होगा वो समाधान है समाज की अंतर नहीत शक्ति हमारी ये सबसे बड़ी सोच की जो हमारी विशेष्टा है कि आपको जो बहुत बातावन दिखाई देता है बहुत खराब हलात होती है एक समाज की अंतर नहीत ताकत है उस अंतर नहीत शक्ति को जगाना पड़ेगा जहां समस्या है वी समाधम है जो समस्या के कारण बनते हैं वोई समाधम के भी हसतक बनते हैं पिछले दिनों कई बार ऐसा पिछले 15-20 वर्षों में आया मैं जब कहीं पर था तो वहां ऐसी जब चर्चा आती थी मैं उनको कहता था रे चिंता मत्कुरे जो बहुत आपको संगर से दिखाई दे रहा है हरियना के अंदर बड़ा अंदोलन हो गया था तो मैंने कहा यह तुफान है तुफान आता है तो उस समें तातकालिक सिर्थ थोड़ा जुका लो तुफान आता है तो बिनाश भी हो जाता है यह तुफान मिट जाएगा हमेशा रहने वाला नहीं है तुफान हटेगा देखेंगे क्या-क्या नुकसान हुआ उसका हल करेंगे और आप देखना पहले से जैदा मजबूत होकर समाज बाहर निकलेगा क्योंकि समाज की हमारी एक अंतर नहीं शक्ती है वो साथ-साथ खड़ी हो जाती है आवशक्ता यह है उस अंतर नहीं शक्ती को जगाना पड़ता है राश्ट्रियस उनसेक संग ने ये कंफ्लिक्ट रिजुलूशन जिसको कहा उसके अंदर यही मूल मा हमने जम्युकशमीर में भूमिका अधा की पनजाम में भूमिका अधा की हमने ध्यन में आया कि ये विदेशी शक्तियां इसका लाव उठाना चाहती है तो इनको कैसे उनकी भाषा में उतर देना चाहिए इसके लिए शासन प्रशासन को आग्रा करना वो लाब ना उठा सके हैं उनके मनसूबें क्या हैं उसके प्रति समाज को जागरू करना समाज के अंदर अलगाव वादी, कटर बंती ऐसी कुछ शक्तिया हो जाती है उनको आईसोलेट करना उनको अलग थलग करना उनकी वास्तिक्ता को लोगों के सामने लेकर आना, कभी कभी जो उनके पीशे लोग आकर खड़े हो जाते हैं उनको बताना की वास्तों में ये क्या चाहते हैं, ये क्या करने वाले हैं लेकिन सबसे महत्यों की बात है समाज आपस में लड़ना की कोशिश करना और इसी लिए जो हमारे सारे प्रस्ताव हैं उन प्रस्तावों के अंदर आप देखेंगे कि प्रतेक प्रस्तावों के अंदर हमने वो जो विदेशी शक्तिया हैं उनको हमने उनके मनसूबों के परती आगा करते वे उनके परती सक्त कारवाई की जाए इसकी बात भी की हमने अलगावादी और आतंकवादी ऐसी सब शक्तियों को कैसे समालना चाहिए इसके बारे में भी का उनको आईसोलेट कैसे करना उनको इरलिवेंट कैसे करना उसको डिसफंक्शनल कैसे करना उनका प्रभाव कैसे समाप्त करना इसके बारे में भी सोचा लेकिन अ पुरी आजकार सारे देश के अंदर, यह जो जम्मू कश्मीर का प्रशन, यह पुरे देश का बना, यानि, 91, 92, 93, 94 का वो जो दोर है, तो 93, 94 में सारे देश में जम्मू कश्मीर के प्रशन के प्रषियम जागरुकता ला रहे थे, कश्मीर बचाओ, ऐसे विश्यों को लेकर समाज में विद्यालियों में महाविद्यालियों में इंटलेक्च्छल वर्ड में जा रहे थे लोगों को वास्पिक्ता बता रहे थे आंतमें क्या होने बाला जम्मू कश्मीर के अंदर वो कश्मीर घाटी से आपने को वा डोड़ा की और बढ़ रहा था इसलिए वा डोड़ा बचाओ अंदोलन चला रहे थे और वो डोड़ा बचाओ अंदोलन चलाते वे सरकार को मजबूर करना की सेना के हवाले इस शेत्रगोए हवाले किया जाए इसके लिए केवल डोडानी दिल्ली में भी सारे देश के लोगों को लाकर प्रदर्शन कर रहे थे सारे देश से विद्ध्यार्थी परशाद डॉक्टर मुरली मनुर जोशी जी के नित्रित्व में बड़ी मात्रा में जम्मू कश्मीर साहिता समीति के मात्यम से सामाने समाज का सहयोग लेकर कश्मीरी हिंदू की उस समय की आवशक्ताओं को पूरती करना ये भी चल रहा था और उस तीन-चार वर्षे के अंदर कश्मीरी हिंदू समाज जब जाने की स्थिदी में नहीं था 93-94 के अंदर हमने संजीवनी शार्दा के अंदर बना कर जिसको खिर बावानी रहते हैं वहां की यात्रा प्रारंब की हमारा भूमी से नाता टूटना नी चाहिए उनका एजेंडा संपूरा हो जाएगा जिस दिन कश्मीरी हिंदू समाज का कश्मीर से संपरक वो बना कर कैसे रखा जाएगा अभी हमको मजबूरी में बहार आना पड़ा है पहली बार जब हमको ले कर जाना था इतना कठिन था कि 15-20 लोगों को भी ले जाना असान नहीं था लेकिन जिस दिन खीर बावानी का दिन आया वो 15-20 लोगों को हम सुरक्षा के अंदर इसे ही लेकर गए अमरनाथ की यातरा पर प्रतिबंद लग गया तो अमरनाथ की यातरा भी चलनी चाहिए और उसी समय आतंक बाद कश्मीरी हिंदू समाज के निकलने के बाद कश्मीर घाटी में रहने वाले बाकी मुसलमानों के उपर भी टारगेट जब होना शुरूबा उनके लिए भी अपना सहिताकारे प्रारम होगे यानि आम जो कितनी डाइमेंशन पर काम कर रहे थे यानि आप ये तीन वर्षे के अंदर अगर देखेंगे वो जो पीक है 92, 93, 94 के अंदर देश में कश्मीर बचाओ को लेकर सारे देश में आंदोल जन जागरन के अभियान चल रहे थे डोड़ा बचाओ आंदोलन चल रहा था बीडीसी में भरती हो रही थी सरकार को मजबूर किया जा रहा था कि सैना के हवाले करना चाहिए कश्मीर घाटी के अंदर कश्मीर धरती से कश्मीरी हिंदू समाज का रिष्टा बना रहे इसके लिए यात्रा भी चल रही थी और वहां के सामान ने समाज के लिए काम भी चल रहा थी मैं एक बार वहां गया मैंने का देखो हमारी ये conviction है आप और हम भाई है हमारा खून एक है हमारे पूर्वज एक है भाई कश्ट में हो तो उसका हाल चल कुछने आने ही चीए हाँ हमारे आने से आपको कुछ कठना ही हो दियो तो बताइए हम नहीं आएंगे हम किसी security के साथ नहीं जाते थे संग का परिशे कभी छुपाया नहीं हमने संग के दाईतों के साथ ही जाते थे सामान में समाज में जाते थे क्योंकि हमारा conviction है one nation one people वो नागा लेंड में वो मिजोरम में उन सारे शेत्रों के अंदर वो हिसाई बन के होंगे वो चर्च के प्रवाव में आकर हम को अलग-लग दृष्टी से देखते होंगे लेकिन हम उनको अपने पूरवजों और उनके और हमारे पूरवज एक है हमारी संस्कृत ही एक है ये जो मूल में है पंजाब के अंदर बहुत परिस्तिती खराब थी हमारे बावरवजी गए वहाँ बैठा कोई लोग इतने परशान थे रोज आना लोगों को ट्रेनों से उतार कर बसों से उतार कर गोली से उड़ा देते थे लोगों को घर गाउं छोड़ कर आना पड़ रहा था इतना क्रोध था क्या करें पावरवजी ने का देखो एक ही बात भ्यान तक ना भाई भाई से लड़ना नी चीए समाज नहीं लड़ना चीए ये समाज जिस दिन लड़ गया उस दिन उनका एजेंडा पूरा हो जाए पाकिस्तान तो उस दिन की इंतजार में है जिस दिन अपने आपको केशदारी गैर केशदारी हिंदू सिखी आमने सामने आकर खड़ा होके लड़ना प्रारंब उस सारे दोर के अंदर आतंगवाद से लड़ना आतंगवाद के पीछे पाकिस्तान के मनसूबों के प्रती समाज को जागरू करना आतंगवाद के पीड़तों की सहायता करना लेकिन समाज का भाईचारा बनाते वे धीरे धीरे करके समाज की अंदरी समाज की अंदर की शक्ती को जगा कर उस आतंकि बाद को प्रास्त करेब ये संग किसी को कंफ्लिक्ट नहीं मानता ये जो भिभेज है ये जो भ्रह्म है जो कुछ भी हम को दिखाई दे रहा है उसके पीछे क्या है हम भूल गे कि हम ये जो संग को समझना है तो संग की संकल्पना اور संग के विचार को समझना पड़े वो केवल रिजुलुशन नहीं, वो रिजुलुशन के पीछे की दृष्टी है, वो समझना पड़े गा, और इसलिए हम रिजुलुशन पारिद करते हैं, जब करने की बात आता है, तो हम सरकार से मांगनी करते हैं, हम के बल सुनसेटों का आवान नी करते, हम उसके अंदर कहते हैं कि ये प्रस्ता पारिद करते वे इसके समाधान के लिए, इस प्रश्ण के समाधान के लिए, समाज का जागरुक, प्रबुद्ध वर्ग, संग, सामन्ने समाज, और शासन, प्रशासन, सबको भूमी का आजा करने पड़ेगी ये जो संग की दिशा और द्रिष्टी है इसको समझना है ये संग की दिशा और द्रिष्टी समझ में आ गई तो संग को लेकर ये जितने भ्रहम है ये खत्म हो जाएंगे और इसलिए प्रस्तावों के साथ हमने क्या किया उसके बारे में भी रतंजी ने जो इस पुस्तक के अंदर जोड़ा है मुझे लगता है कि उससे थोड़ा आपको इंसाइट बिलेगा वो थोड़ा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि विशे इतने जएदा है और कालखंड इतना लंबा है कि एक पुस्तक की सीमा में उसको समेड़ना बहुत मुश्किल है लेकिन संग को एक जानने की जो अब्जेक्टिव जिग्यासा रखते है संग को प्रमानिक धंक से जो समझना चाते हैं उनके लिए पुस्तक ये बड़े महत्व की है संग का बहुत पहले से मानना है कि कुछ भी करना है तो जब बड़ी कोई परशानी होते हैं तो हम कहते हैं कि यार दुनिया में कोई लकीर मिटा ही नहीं जाती अपनी लकीर बड़ी करनी पड़ती है अपना प्रयास बड़ा करना पड़ता है ये एकेडमिक इंटेलेक्चुल वर्ड के अंदर भी ये जो सारा आज संग को लेकर वाता मढ़ना है इसको बदलना है तो हमको एक अपनी लाइन बड़ी करनी पड़ेगी वो 1950 के पुस्तक छपी मैंने कहा वहां से एक इको सिस्टम है उसकी भी continuity है हमको भी एक इको सिस्टम है वो इको सिस्टम यानि एजेंडा वाला नहीं एक देश के अंदर एक बड़ा प्रियास हमको करना पड़ेगा रतन जी ने और कुछ लोगों ने पिछले जिनों इसका प्रियास प्रारंब किया है मुझे लगता है कि पुस्तक का लिखना और छपना ये प्रियाप्त नहीं है इसको अदिक दिक जगह पहुचाना पड़ेगा केवल पहुंचाना ही प्रयाप्त नहीं होगा इस पुस्तक के अंदर जो विमर्ष है उस विमर्ष को पब्लिक का विमर्ष बनाना पड़ेगा डिस्कोर्स आफ़ पीपल बनाना पड़ेगा उसके लिए इसके आधार के उपर बहुत सारे विश्यों पे हम लोग लिखे और केवल इतना ही नहीं ये जो लिखने की शुरुबात लिया है इस लिखने की शुरुबात में और समाज में संग को अब्जेक्टिव डंग से समाज के सामने प्रस्तुप करने के वाले बहुत सी पुस्तके भारत की सब भाशाओं में आए मुझे लगता है कि एक ऐसा प्रियास करेंगे तो इंटेलेक्चुल और एकेडमिक वर्ड के अंदर भी जो एक बड़ा खाली पन है एक शुन्यता है एक वाइड है संग को प्रमानिक धंग से समझने वालों के लिए उसको हम पूरा कर सकते हैं मुझे लगता है रतंजी ने इस काम को प्रारंब किया है आप तेसे कई प्रबुद लोग यहां हैं उस्तक को आगे बोचाने में विमर्ष को आगे बढ़ाने में और उस्तकों के माद्यम से समाज में इस विमर्ष को विमिन आयामों को प्रस्तुत करने में अपनी भूमी क और अदा करेंगे, ऐसा अनुरोध करते हुए, अपेक्षा करते हुए, और आज के इस कारकय में मुझे निमंतरण दिया, उसके लिए धन्यवाद करते हुए, और आप सबने थोड़ा जैदा समय में बोल गया, उसको सुना, इसके लिए आपसे माफी चाहते हुए और आप प्रण नवाट करते नहां नवाट करते नहां नवाट करते हैं